स्थानीय पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए पच्चीस हजार रुपए का इनामिया गैंगस्टर एक्ट के आरोपियों, अंतर्राज्यीय गोवध तथा पशु तस्कर अधिनियम की धारा में वंचित कुल पाँच अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही उनके कब्जे से 35 गाय और बछड़े, पाँच वाहन के साथ दो चाकू बरामद कर उनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया है। बता दें कि बीते मंगलवार रात 12 बजे के करीब ट्रक पर वध किए ले जा रहे गाय और बछड़ों की आशंका पर मालीपुर थाना के सिपाही राघवेंद्र यादव ने पीछा करते हुए जलालपुर कोतवाल को सूचना दी। जलालपुर कोतवाल ने बसखारी मोड़ पर बीचों बीच ट्रक और पिकअप वाहन खड़ा कर ट्रक को रोकने का प्रयास किया, लेकिन ट्रक चालक दो सिपाहियों को रौंदने का प्रयास करते हुए ट्रक मोड़कर पुनः मालीपुर की तरफ भागने लगा। आगे आगे तस्कर तथा पैच आगे आगे पशु तस्करों का ट्रक और उनके रक्षकों का वाहन तथा पीछे पीछे पुलिस की आधा दर्जन वाहन ट्रक रोकने का प्रयास करते रहे। पशु तस्करों ने पुलिस के वाहन को कई जगह टक्कर मारने का प्रयास किया, लेकिन चालक की समझदारी से सभी बाल बाल बच गए और वहीं मालीपुर चौराहे पर पुलिसकर्मियों द्वारा ट्रक को रोकने के लिए खड़ा किए गए वाहनों और बैरियर को चालक तोड़ नहीं पाया। पुलिसकर्मियों ने मौके से उक्त पाँच अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं इस मामले पर सीओ देवेंद्र कुमार ने बताया कि उक्त पशु तस्कर दो माह पहले मालीपुर चौराहे से गोवंश ले जाने का जुर्म कबूल किया है। कोतवाल संत कुमार ने बताया कि सभी अभियुक्तों के विरुद्ध गोवध अधिनियम के तहत समेत अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज कर उन्हें जेल भेज दिया गया है। Atendra Tripathi, bureau chief, Ambedkar Nagar.
प्रदेश शासन की नीतियों के अनुरूप गो तस्करों और गोवंश के अपराधियों को सज़ा देने की जो का जो निर्देशन है, उसके अनुरूप कार्य करते हुए जलालपुर पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई की है, जिसका नेतृत्व कोतवाल जलालपुर ने किया। उन्होंने उनको कल सूचना मिली हमारी पुलिस टीम को कि अंतर प्रांतीय गिरोह के सदस्य तस्करी, गोवंश की तस्करी कर रहे हैं। इस सूचना पर उन्होंने टीम बनाकर सक्रियतापूर्वक कार्रवाई करते हुए कुल पाँच वाहन और पाँच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया। ये पाँचों अभियुक्त जो हैं, ओम प्रकाश पुत्र राजा राम गुप्ता जो कि गैंगस्टर एक्ट में वांछित था, यही थाना क्षेत्र मालीपुर का ही रहने वाला है। मोहम्मद निसार पुत्र मुमताज, मीसम पुत्र सईद, मोहम्मद निसार जो है वो सरपतहा जौनपुर का रहने वाला और मीसम पुत्र सईद फरीदपुर जलालपुर कस्बे के पास में ही है, वहाँ का रहने वाला है। सूरज साहू पुत्र राजा राम गुप्ता, रुधौली माफी, ये भी गैंगस्टर एक्ट का वांछित था और इसमें से सूरज साहू और ओम प्रकाश गुप्ता, ये दोनों पच्चीस हजार रुपये के इनामिया घोषित अपराधी थे, इनकी धरपकड़ की गई। इसके अलावा अगला अभियुक्त है पांचवा संजोग प्रजापति, पुत्र राम अमरेश, निवासी बैरागल और थाना मालीपुर का ये रहने वाला है।
चार पाँच ढाकनी से मिल जाए।
इसके अलावा कई गोतस्कर पुलिसकर्मियों पर आ, हमला बोलते हुए या पुलिसकर्मियों को धत्ता देते हुए फरार हो गए, जिनको हम पकड़ने की कार्रवाई कर रहे हैं और उनको जल्दी शीघ्र ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इसी कड़ी में ये बताना है कि करीब एक माह पहले मालीपुर चौराहे पर जो अपराधी गो तस्करों की लदाई करते हुए पुलिस की कार्रवाई में पुलिस के ललकारने पर फरार हो गए थे, वो भी इसमें पकड़ लिए गए हैं। तो उनके खिलाफ भी पुलिस ने अपनी कार्रवाई पूरी कर ली है। जो पांच वाहन हैं, उन पांच वाहनों में एक एक नग ट्रक।